कैमरामैन जल्दी फोकस करो।
सो, आज की वीडियो हमारी Q & A session होने वाला है और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि विनर कौन है जो पिछले हमने Giveaway स्टार्ट करा था।
मज़ा आया। और मैं ये जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ।
सो, बने रहे वीडियो तक, एंड तक ज़रूर देखना, आपके सारे डाउट्स आज इस वीडियो में क्लियर करूंगा। So without wasting any time let's get started.
मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
सो आपका पहला डाउट आ रहा है नोमैडिक सेवन की तरफ से, how not to lose hope while playing and your inspiration. तो भाई मैं आपको ये पहले बात बताना चाहता हूँ कि आपको भाई प्रैक्टिस करनी पड़ेगी थोड़ी सी ज़्यादा। प्रैक्टिस करोगे तो ही आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप होगा और जब आप अच्छे शॉट मारोगे, अच्छे लाइनों पे मारोगे तो आपका अपना आप ही कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। तो कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा तो आपकी गेम परफॉर्मेंस अपने आप इंक्रीज होगी। और एक्सपीरियंस पे भी डिपेंड करता है कि आपका कितना एक्सपीरियंस है इन प्लेइंग एक्सपीरियंस। अगला क्वेश्चन आ रहा है डार्क मशीन 1309 की तरफ से, how to improve on my late forehand corner specially when pushed deep. I frequently hit the shuttle with my frame when retrieving and otherwise don't get much accuracy. तो इसका आंसर मैं बताता हूँ कि जब आप डीप फोरहैंड में जा रहे हो ना, डीप फोरहैंड में आप कब पुश होंगे, या तो आपका शॉट बहुत लूज होगा, ओपोनेंट ऊपर से ले रहा है शटल सारी की सारी नेट से, या फिर आपको डिसेप्टिव टॉस मार रहा है वो, तो आप फंस रहे हो। तो आपको क्या करना है, आपकी रीच रेंज बढ़ाना है, अपने लंजेस जो स्टेप लेते हो आप लंजेस के वो थोड़े से इंक्रीज करने हैं, अपनी रेंज इंक्रीज करना है। जब आप फोर हैंड की तरफ से आ जाते हो तो आपका फ्रेम कब लगता है, जब आप शटल की पूरा कवर नहीं करते पीछे तक, शटल के पीछे जाना होता है आपको, पहले शटल के पीछे जाओगे तभी आप क्लियर कर सकते हो, या तो क्रॉस क्लियर कर सकते हो या फिर स्ट्रेट पीछे थर्ड लाइन तक। तो आपको इस इन दो चीज़ों का ध्यान रखना है, एक तो अपनी रीच बढ़ानी है जिम में और अपनी एक्सरसाइज करनी है। अक्षथलाकारा 679 की तरफ से क्वेश्चन आ रहा है, bro during game play my thigh my calves and thighs tired so much that I am not be able to perform my best, even I am training my legs once a week but still मतलब बॉडी रिस्पॉन्ड नहीं करती। तो इसका मैं आपको आंसर बताता हूँ कि बॉडी कब रिस्पॉन्ड नहीं करती, या तो आपकी वीक मसल्स हैं, वीक मसल्स किस सेंस में कह रहा हूँ मैं, मतलब आपकी रिकवरी अच्छे से नहीं हो रही, जो भी आप एक्सरसाइज कर रहे हो वो उसका आपको रिजल्ट्स नहीं मिल रहा। तो रिजल्ट कब मिलेगा, जब आपका डाइट अच्छी होगी। डाइट कैसे अच्छी होगी, आपका प्रोटीन इंटेक, वाटर इंटेक काफ़ी अच्छा होगा, ठीक है। तो डाइट के ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए बहुत जल्द, ठीक है। तो उसमें सब कुछ एक्सप्लेन करूंगा कि प्लेयर को क्या-क्या खाना चाहिए, क्या-क्या नहीं खाना चाहिए, ठीक है। आपकी रिकवरी सुधारने के लिए आप आइस बाथ ले सकते हो, ठीक है। आइस बाथ लेने के बाद आप अच्छे से रिकवरी करने के लिए डीप स्लीप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डीप स्लीप अगर लोगे तो आपकी अच्छी रिकवरी होएगी और आपको कॉन्फिडेंस भी मिलेगा और माइंड भी स्टेबल रहेगा थोड़ा सा। तरफ से नेक्स्ट क्वेश्चन आना है, what can I do for cool down after badminton training. तो कूल डाउन के लिए तो आपको कुछ नहीं करना, देखो कूल डाउन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो बस आपको तीन चार स्ट्रेचिंग है, मैंने अपनी इस वाली वीडियो में बता रखे कि कैसे कूल डाउन कर रखा है। तो चार पांच मैंने एक्सरसाइज बता रखे हैं, आप उनको फॉलो कीजिए तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। कूल डाउन के बाद आप मे बी आइस बाथ ले सकते हैं फॉर बेटर रिकवरी। 7118 की तरफ से, hi I follow you from start, can you just make a video on how to book state tournament in tournament software since many of us junior miss out on state tournament.
क्या कर रहा है यार तू? मतलब मजाक है क्या?
स्टेट टूर्नामेंट खेलने के लिए आपको पहले डिस्ट्रिक्ट जीतना पड़ेगा। डिस्ट्रिक्ट में जब आप क्वालिफाई होंगे तो आपकी अपने आप ही एंट्री हो जाएगी स्टेट में। आपको एंट्री भेजनी पड़ेगी अपने डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी को, तो वो आपकी एंट्री आगे भेज देगा। इसमें कोई ऐसा बुक करने वाला, कोई ऐसे वो कोर्ट बुक करने वाला सिस्टम नहीं है। जैसे आप सोच रहे हो कि कोर्ट में पैसे दे के आप खेल लोगे, नहीं, वो वाला सिस्टम नहीं है। आपको पहले परफॉर्मेंस अपनी दिखानी होगी डिस्ट्रिक्ट में, तब आपकी एंट्री होगी, ठीक है। ये क्वेश्चन आ रहा है बंदरात वन की तरफ से, why do I feel like I am stuck and don't improve my game play much. तो आपको कब लग रहा है यार, ये मतलब मेरे को समझ में नहीं आ रहा
भी है उसको आइडिया भी तो क्या बोल रहा है?
कि आपको कब लगता है कि आप इम्प्रूव नहीं कर रहे हैं, आपकी शॉट क्वालिटी इम्प्रूव नहीं हो रही, ठीक है, आपकी फिटनेस इम्प्रूव नहीं हो रही, या फिर आप गेम नहीं जीत पा रहे। मेनली प्लेयरों को ये लगता है कि जब वो जीत नहीं पा रहे तो उनकी इम्प्रूवमेंट नहीं हो रही। ये भी हो सकता है कि आपका ओपोनेंट अच्छा खेल रहा हो, उसकी भी गेम इम्प्रूव हो रही हो, आपकी भी इम्प्रूव हो रही हो। तो मेरा आपको ये सजेशन, आप एक बार बाहर ज़रूर ट्राई करना कि आपका पहले जैसे एक मंथ आपने ट्रेनिंग करी, उसके बाद आप एक महीने बाहर कोई टूर्नामेंट खेल लो। टूर्नामेंट में अपनी परफॉर्मेंस चेक करो, क्या आपकी परफॉर्मेंस बढ़ी है, क्या आप वहाँ पे जीत रहे हो या फिर कुछ ऐसे अच्छे शॉट्स लग रहे हैं, नहीं लग रहे, तो आप वहाँ पे एक बार चेक करो, फिर आप देखो कि आपकी इंप्रूवमेंट है कि नहीं। क्योंकि हम जनरली जब खेलते हैं दो बंदे आपस में जब भी, तो हमारे जब हम खेल रहे होते हैं तो हम दोनों की ही इम्प्रूव होती है गेम। ऐसे नहीं है कि आप आपकी इम्प्रूव होगी, जो आपको फीडिंग करा रहा है, जो आपके साथ खेल रहा है, उसकी भी इम्प्रूव होती है। तो आपको लगता है कि हाँ आपकी इम्प्रूव नहीं हो रही, तो होती है एक्चुअली इम्प्रूव धीरे धीरे। तो आपको बाहर जाके दूसरे डिफरेंट प्लेयर्स के साथ एक बार ट्राई करना चाहिए। और क्वेश्चन आ रहा है कोच ताबिश की तरफ से, which one is better multi shuttle and skill practice. So my answer is यार दोनों ही अपनी जगह सही है, मल्टी शटल भी अच्छी है, स्ट्रोक प्रैक्टिस भी अच्छी है, बट मेरी तरफ से सोचा जाए तो अगर मैं आपको बताऊं तो मेरी तरफ से तो स्ट्रोक्स मेरे को ज़्यादा अच्छे लगते हैं, क्योंकि उसमें अगला क्वेश्चन आ रहा है अर्शदेव 485 की तरफ से, how to reduce shoulder pain after smashing multiple times in a game.
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
भाई शोल्डर वर्कआउट करो, ठीक है, अच्छे से पहले, और इतने भी ना स्मैश मारो, ओवरऑल बैलेंस्ड गेम खेलो, टॉस भी मारो, ड्रॉप भी मारो, ड्राइव भी खेलो, पुश भी करो, रैली भी चलाओ, तो सारे गेम करो, खाली स्मैश स्मैश मत मारो। अगर आप डबल्स भी खेलते हो तो प्लेसिंग पे थोड़ा सा ध्यान दो, मतलब प्लेस करने पे मारो स्मैश, वो कोई चिंता नहीं। अगर आपको शोल्डर में पेन हो रहा है ना तो उसकी वजह से तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा पहले शोल्डर स्ट्रेंथ इंप्रूव करो। आई बटन में मैंने ऊपर लिंक दे दिया है, तो आप वहाँ पे जाके भी वो वीडियो देख सकते हो, शोल्डर एक्सरसाइज कौन कौन सी हैं, तो आपकी स्ट्रेंथ इंप्रूव हो जाएगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है इट कृष्णा 77 की तरफ से, बेस्ट रैकेट अंडर 2000। यार मैंने आपको लिंक दे दिया नीचे डिस्क्रिप्शन में, इस लिंक पे जाके क्लिक करो। मैंने आपकी शॉप भी एक बनाई है मैंने, ठीक है, उस पर सारे दे रखे top 5 badminton shoes under this rate, under this rate, और टॉप 5 रैकेट्स भी बता दिए 2000 में, तो सारा सब कुछ दे रखा है उसमें, आप बाय करो वहाँ से अच्छे से, तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेंगी। मैंने रैंक भी कर रखा है टॉप कौन से हैं, ठीक है, टॉप 5 ही आप कोई भी किसी भी ब्रांड का चूज़ कर सकते हो। बाकी मेरी पर्सनल प्रेफरेंस है, जो मैंने नई वीडियो बनाई है तो उसमें जाके आप देख सकते हो। What to do after getting selected national badminton training. National training जब होएगी, जब आप डिस्ट्रिक्ट खेलोगे, स्टेट खेलोगे, आपकी रैंक बनेगी, नेशनल रैंकिंग खेलोगे बहुत ज़्यादा। मैंने पूरी वीडियो इस सारे टॉपिक के बारे में पूरा एक्सप्लेन कर रखा है, how to play international badminton. इस वाले वीडियो पे आप क्लिक करके देखना, ठीक है, मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, इस वीडियो पे जाके आप देखना, पूरी अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है, अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है, तो इस वीडियो को पूरा अच्छे से देखना। उस चैनल को भी सब्सक्राइब करना है, मेरा दूसरे वाला चैनल है ए An Badminton Hindi, ठीक है, ए An Badminton Hindi को सब्सक्राइब करो, उसमें सारी मैं हिंदी में बनाता हूँ, ये तो Q & A है इसलिए मैं हिंदी में बना रहा हूँ, ठीक है। So the next question is जस्टा वीब 2971। तो माई, तो इसका क्वेश्चन क्या है, my back pain a lot if jump too much, how to avoid my shoes is S H B 39 wide and my coach suggest me it is because my feet are wide, this is my back pain because of the shoes और इन। तो इसका भाई बैक पेन का काफ़ी सारे रीजंस हो सकते हैं। जो सबसे पहले मैं आपको मेन रीज़न बताता हूँ क्या क्या है बैक पेन का। तो बैक पेन में क्या, आपको जहाँ पे कोर्ट पे खेलते हो आप, ठीक है, जो कौन सा कोर्ट है वो सिंथेटिक है, वुडन है, कौन सा है? एक होता है जो बेस्ट कोर्ट होता है वो क्या होता है, नीचे पहले वुडन फ्लोरिंग होती है, उसके ऊपर मैट होता है, ये बेस्ट होता है। इसमें आपको इंजरी के चांसेस बहुत कम देखने को मिलते हैं, अनटिल और अनलेस आप बहुत ही एडवांस ट्रेनिंग कर रहे हो, ठीक है। तो अगर आपका नीचे फर्श है, फर्श के ऊपर मैट है और आप एक्सट्रीम ट्रेनिंग कर रहे हो, तो चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं हाई नी पेन के और बैक पेन के, काफ़ी ज़्यादा हाई चांसेस हैं। तो आपका शूज़ बदलो, ठीक है, थोड़े बेटर वाले लो, पावर कुशन वाले लो, मैंने दे रखा है माई शॉप में भी दे रखा है मैंने अपनी, तो लिंक मिल जाएगा नीचे, उसमें टॉप फाइव शूज़ बता दिए मैंने, रेंज भी आप अपने हिसाब से देख सकते हो, ठीक है। या तो अपने शूज़ अच्छे लो, ठीक है, या फिर कोर्ट बदलो, दो ही चीज़ हैं। और तीसरा है आपकी एक्सरसाइज, आपकी मसल स्ट्रेंथ बनाओ। आपकी थाइज में जब तक पावर नहीं होगी ना थाइज में, तो सारा इम्पैक्ट नीज पे आएगा, ठीक है। तो ये दो तीन चीज़ों का ध्यान रखो, इन तीन चीज़ों को इम्प्रूव कर लो। कोर्ट अच्छा नहीं है, मजबूरी है उसी में खेलना है, तो शूज़ अच्छे ले लो और एक्सरसाइज इंप्रूव कर लो। कोर्ट अच्छा है, ठीक है, शूज़ अच्छे नहीं है तो शूज़ बदल लो, कुछ ना कुछ आपको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, ये बड़ा अतरंगी क्वेश्चन है, दीपाश यादव 2540 की तरफ से आ रहा है। Sir my question is how we can modify our old racket that may be there is some way because of my racket is very bad and need to modified.
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
भाई देखो, रैकेट मॉडिफाई नहीं हो सकता, जो उसके अंदर का मटेरियल है ना वो कभी मॉडिफाई नहीं होगा, जो कार्बन ग्रेफाइट लगा होता है उसमें नैनो मैश, तो वो कभी भी आपका मॉडिफाई नहीं होगा। आप मॉडिफाई क्या क्या कर सकते हो, आप स्ट्रिंग्स बदल सकते हो, ठीक है, ग्रिप बदल सकते हो, तो दो दो चीज़ आपके हाथ में है, वो बदल सकते हो। अगर आपको फिर भी लगता है कि हाँ रैकेट अच्छे नहीं तो भाई नया ले लो भाई, उसका कोई वो उपाय नहीं है मेरे पास। गिव अवे विनर को अनाउंस करने जा रहा हूँ, तो गिव अवे विनर यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसका नाम है वाइलन फ्रांसिस सरमेंटो। तो भाई इसका कमेंट है, hi thank you for giving me the idea, just I have just watch your video today, they are so good, thank you very much, this is the give away winner. आप मुझे डीएम कर सकते हैं Instagram पे, तो मैं आपको आपका एड्रेस मिल जाएगा, तो वहाँ पे आपको सेंड कर दूंगा मैं। Thank you so much for watching. आपको कैसी लगी वीडियो नीचे कमेंट्स में बताना, क्या मैंने आपके कोई भी कमेंट्स छोड़े हैं तो वो भी बता देना, ठीक है। कुछ एक कमेंट्स रह गए हैं तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन मैंने ज़्यादातर का आंसर किया है।